Hello friends, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि किस तरह से आप UPPSC में एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या होगा, आपको ओटीआर कैसे जनरेट करना है, एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरना है, फी पेमेंट कैसे करनी है, ये सारी की सारी चीज़ें मैंने आपको इस वीडियो में बताई है। ठीक है, इस वेबसाइट का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो उस लिंक पे क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ इस तरह से विंडो पॉपअप होगी। तो इसकी जो स्टार्टिंग डेट है वो उन्नीस नौ दो हज़ार तेईस है और जो एंडिंग डेट है उन्नीस दस दो हज़ार तेईस है। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एक नोटिफिकेशन PDF भी आपको शेयर कर दूंगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि कितनी पोस्टें निकली है प्राइवेट सेक्रेटरी के लिए और कितनी मतलब क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको वहां से पता चल जाएगा और भी कई सारी की इन्फॉर्मेशन वहां से मिल जाएगी आपको। ठीक है, तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग डेट मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ आपको। सिंपली क्या करना है, यहाँ पे जो अप्लाई बटन है उस पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे ही आप यहाँ पे अप्लाई बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे जो अप्लाई बटन है इस पर क्लिक करेंगे, नीचे आपको एक और विंडो पॉपअप होगी। ठीक है, आपको सिंपली क्या करना है, ऑथेंटिकेट विद ओटीआर पे क्लिक कर देना है। सिंपली हम इस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे दोबारा आपको क्या करना है, ग्रीन वाले पे ऑथेंटिकेट विद ओटीआर सर्वर पे आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पे अगर आपके पास ओटीआर रजिस्ट्रेशन नंबर है तो यस करिए, वरना आप नो करिए। और नो करने के बाद यहाँ पे आपको click here to get OTR number पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके पास ये नया विंडो खुल के आएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले यहाँ पे ईमेल डालना है, अपना साइन अप करना है। साइन अप करने के लिए यहाँ पे ईमेल और यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। ठीक है, तो ईमेल और मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको ईमेल दिख रहा होगा अपना, और यहाँ पे गेट ओटीपी पे क्लिक करना है, get OTP on email ID, और फिर दोबारा ही यहाँ पे फिर ओटीपी डालने के बाद वैलिड कर देना है। तो सिंपली यहाँ पे हम क्या करेंगे, ओटीपी डाल लेंगे। ठीक है, ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे आपको वैलिड पे क्लिक कर देना है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको ईमेल आईडी वैलिड करना है, फिर फोन नंबर। ठीक है, तो यहाँ पे हमने डालिया, यहाँ पे एक ग्रीन कलर का ऑप्शन दिखेगा, उसको करने के बाद ये वैलिड हो जाएगा आपका ईमेल और वो वेरीफाई होने के बाद यहाँ पे आपको अपना फोटो सिग्नेचर अपलोड करना है। फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स, जैसे आपका फर्स्ट नेम क्या है, मिडल नेम क्या है, लास्ट नेम क्या है, वो आपको बताना है। ठीक है, जेंडर क्या है वो आपको बताना है, डेट ऑफ बर्थ क्या है आपकी वो आपको बताना है। उसके बाद आपका डोमिसाइल यानी किस स्टेट से रहते हो वहाँ पे आपको बताना है, डिस्ट्रिक्ट कौन सी है वो आपको बताना है, और कैटेगरी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो आप। ठीक है, तो उसके बाद आपको अपने पिताजी की डिटेल देनी है कि फादर का नाम क्या है आपके। ठीक है, उनका मिडल नेम है तो बताइए और लास्ट नेम है तो बताइए। ठीक है, ये सब सारी चीज़ें आपको फिल करनी है। उसके बाद आपको अपनी माता जी का डिटेल देना है, अपनी माता जी का फर्स्ट नाम लिखना है यहाँ पे आपको, उसके बाद मिडल नेम और फिर लास्ट नेम लिखना है। ठीक है, ये पर्सनल है। फिर आपको एप्लीकेशन हाई स्कूल के क्वालिफिकेशन बतानी है, बोर्ड सेलेक्ट करना है, पासिंग कब हुए, रोल नंबर बता देना है, यहाँ पे कैप्चा लिख देना है और रजिस्टर बटन पे क्लिक कर देना है। ठीक है, ये मैं पूरा डिटेल इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैंने इस पर एक वीडियो बना रखी है, काफ़ी लंबी वीडियो है, अगर मैं पूरा एक्सप्लेन करने जाऊँगा तो काफ़ी टाइम हो जाएगा। ठीक है, तो सिंपली आपको वहाँ से देख लेना है, अगर कोई प्रॉब्लम हो तो सिंपली, और करने के बाद उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन आप ओटीपी और पासवर्ड के थ्रू लॉगिन कर सकते हैं। जैसे कि मैंने ऑलरेडी बताया कि मैंने पूरी डिटेल वीडियो बनाई है इसके ऊपर, तो आप उस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उस वीडियो को जाके चेक करिए अगर आपको कुछ भी डाउट आता है या फिर आपको प्रॉब्लम आती है ओटीआर जनरेट करने में।
ठीक है, इस वीडियो में करूंगा तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो वहाँ सबसे पहले आपको ओटीपी से, ओटीपी से आपको लॉगिन करना होता है, फिर आपको न्यू पासवर्ड जनरेट करना होता है, उसके बाद आप थ्रू पासवर्ड के थ्रू आप एंटर कर सकते हैं। तो मैंने थ्रू पासवर्ड लिखा है, उसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर पासवर्ड लिख के लॉगिन करना होता है। ठीक है, तो ये सारी प्रोसीजर है। मैं दोबारा बोल रहा हूँ, अगर आपको दिक्कत आए ओटीआर जनरेट करने में तो मैं सारा डिटेल्स यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ, यहाँ पे सिंपली मैं बता रहा हूँ रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, लॉगिन कैसे करना है, ठीक है, ओटीआर के लिए, क्योंकि ओटीआर पे मैंने एक सेपरेटली वीडियो बनाया गया है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का डैशबोर्ड दिखेगा, जिससे पहले भी कुछ डैशबोर्ड दिखेगा जहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल्स, क्वालिफिकेशन और भी कुछ चीज़ें ऐड करनी होती है। ठीक है, तो यहाँ पे सारी चीज़ें करने के बाद आपको लास्ट में ये दिखेगा लॉग एंड फाइनल सबमिट करने के बाद, जहाँ से आप चेक ओटीआर स्टेटस पे क्लिक करके यहाँ पे जो आपको ओटीआर है वो दिख जाएगा। अगर आपका ओटीआर जनरेट नहीं हुआ है तो यहाँ पे जनरेटेड की जगह पेंडिंग दिखाएगा, जो कि बहत्तर घंटे के अंदर बन के आ जाएगा। ठीक है, और बनने के बाद यहाँ पे जनरेटेड दिखाएगा और यहाँ पे आपको अपना ओटीआर नंबर शो होगा। इसी ओटीआर नंबर को आपको नोट कर लेना है और दोबारा उस वेबसाइट पर चलेंगे हम और फिर करेंगे अपना प्रोसेस पूरा। दोबारा उस वेबसाइट पर हम खोल लेंगे, ठीक है, उस विंडो को ओपन कर लेंगे और ये सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। कोई डाउट हो तो आप वहाँ से उस वीडियो को देख सकते हैं, मैं एक बार और रिपीट कर दिया आपके लिए। ठीक है, उसके लिए यहाँ पे आपको फिर दोबारा उसी वेबसाइट पर आ जाएंगे जहाँ आपने नो किया। अब हमने ओटीआर जनरेट कर लिया है तो सिंपली हम येस पे क्लिक करेंगे। येस पे क्लिक करने के बाद गो पे क्लिक करेंगे। गो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो ओटीआर नंबर हमने नोट किया था वो ओटीआर नंबर यहाँ लिखना है। कॉपी पेस्ट नहीं होता यहाँ पे, तो यहाँ पे आप पेस्ट नहीं कर सकते, तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा। लिखने के बाद प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, फिर आपकी डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगी। आप जैसे ही स्क्रॉल करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे आपको अपनी डिटेल्स दिखेगी। फिर आपको क्या करना है, क्लिक here to authenticate पे क्लिक करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी से आपको एक ओटीपी मिलेगी, उससे आप रजिस्टर कर सकते हैं। तो आप किसी पे भी क्लिक करिए, चाहे मोबाइल नंबर पे चाहे ईमेल पे, जो भी रजिस्टर्ड है, ठीक है, दोनों ही रजिस्टर्ड होंगे तभी आपको ये दो ऑप्शन है। फिर वो गेट ओटीपी पे क्लिक करना है, यहाँ पे ओटीपी आएगा, ओटीपी पे सिंपली ओटीपी डाल देना है और वैलिडेट कर देना है। वैलिडेट होने के बाद प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड कर देने के बाद आपका एप्लीकेशन फॉर्म होता है, जहाँ पे आपको प्रोसीड करना है, जहाँ से आपसे कुछ क्वालिफिकेशन डिटेल्स पूछी जाएगी, ठीक है, और जो बेसिक डिटेल आपने दी है वो आपसे यहाँ से मर्ज किया जाएगा। तो ये जितने भी ऑप्शन दिख रहे हैं ये सारे कंपलसरी हैं। मैं आपको एक बार बता देता हूँ। यहाँ पे सबसे पूछा गया है कि आपके पास एक बैचलर डिग्री है कि इंडिया में किसी भी यूनिवर्सिटी से, तो आपको बताना है येस है, ठीक है, यहाँ पे आपको येस ही ऑप्शन सेलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको बताना है कि आपकी जो स्पीड है कंप्यूटर में 80 वर्ड्स पर मिनट है हिंदी में, और इंग्लिश में आप जो स्पीड बताई गई है वो होनी चाहिए। उसके बाद पूछा है कि आपके पास कंप्यूटर की नॉलेज है और आपने CCC certificate course in computing कर रखा है, ठीक है, तो ये आपको भी यस करना है। और यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि the course conducted by the board of high school and intermediate education Uttar Pradesh of recognise by the government as equivalent theatre, तो यहाँ पे भी आपको यस ही करना है इस ऑप्शन में। यहाँ पे आप नो भी कर सकते हैं, ये ऑप्शन आपके लिए इंटरनल चॉइसेस के लिए है, यहाँ पे आप नो कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सिंपली कैप्चा फिल कर लेना है।
ठीक है, कैप्चा फिल कर लेंगे हम यहाँ पे। कैप्चा फिल करने के बाद आपको प्रोसीड फॉर एंटरिंग करना है, स्क्रॉल करना है, ये भी छोटा सा है तो इसको स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे हम जाएंगे पार्ट टू की फिलिंग के लिए। तो सिंपली हम स्क्रॉल करेंगे। अब यहाँ पे हमारा एप्लीकेशन फॉर्म है जो हमने भर दिया है, सबमिट कर देंगे। इससे पहले आपसे पूछा गया है कि क्या आप मिनिमम दो साल के लिए आर्मी में देना चाहते हैं, अपने दो साल देना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप अपनी राय दे सकते हैं। उसके बाद पूछा गया है कि क्या आपने बी सर्टिफिकेट ले रखा है नेशनल कैडेट कॉर्प्स में, तो हाँ है, अगर ले रखा है तो सिंपली आप यस करिए, वरना आप इसे छोड़ सकते हैं यानी नो कर सकते हैं। उसके बाद सिंपली आगे बढ़ेंगे हम, ये सारी आपकी डिटेल्स हैं, चेक कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको please select I accept the above declaration पे यस कर देना है। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा फिल करना है, ठीक है, यहाँ पे आपको कैप्चा फिल करना है, जो कैप्चा दिख रहा है A double P B S B five, ठीक है, तो यहाँ पे आपको कैप्चा फिल कर लेना है और फिर प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कैप्चा फिल कर लिया। उसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करेंगे और एक बार प्रीव्यू कर लेंगे, ठीक है। प्रीव्यू करने के बाद यहाँ से प्रीव्यू कर लेंगे। कुछ एडिट करना है तो आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं, इसके बाद एडिट का चांस नहीं मिलेगा आपको। तो अगर आपको एडिट करना है तो आप करिए, नहीं करना है तो सबमिट करिए एप्लीकेशन फॉर्म को। यहाँ पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट हो चुका है। अब आपको करनी है फ़ी पेमेंट। तो यहाँ पे आपको फ़ी पेमेंट करना है। फ़ी पेमेंट करने के लिए डायरेक्ट आपके पास विंडो पॉपअप होती है। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि आप करना चाहते हैं या नहीं, अभी करना चाहते हैं तो यस करिए। उसके बाद यहाँ पे आपको वन एटी फाइव रुपीज़ पे करनी है। तो सिंपली हम यहाँ से स्क्रॉल करेंगे, डिटेल्स हैं आप चेक कर सकते हैं, गलत है तो आप अभी लीव कर सकते हैं इसको, पैसे वेस्ट मत करिए। ओके करना है। ओके करने के बाद यहाँ पे आपको विंडो दिख जाएगा जहाँ पे आप नेट बैंकिंग कर सकते हैं। एसबीआई नेट बैंकिंग है, एसबीआई डेबिट कार्ड है, ठीक है। उसके बाद यूबीआई है, अदर बैंक डेबिट कार्ड है, अदर बैंक नेट बैंकिंग है, एसबीआई ब्रांच है, क्रेडिट कार्ड है। तो मैं अदर बैंक डेबिट कार्ड पे क्लिक किया और कंफर्म कर दूंगा, फिर दोबारा कंफर्म कर दूंगा, ठीक है। सिंपली आपको कभी कंफर्म करना है। उसके बाद यहाँ पे अपनी कार्ड नंबर देना है आपको, यहाँ पे एक्सपायरी डेट देना है, यहाँ पे आपको कार्ड नंबर देना है आपका जो कार्ड है। उसके बाद एक्सपायरी मंथ यहाँ से सेलेक्ट करना है, वहाँ से ये सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पे कार्ड होल्डर का नेम यूज़ करना है, नाम मतलब बताना है आपको किसका कार्ड यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद सीवीवी बताना है जो उसके पीछे होता है, और यहाँ पे कैरेक्टर। उसके बाद यहाँ पे आपको पे कर देना है, ठीक है। तो पे करने के बाद आपके पास सिंपली एक नोटिफिकेशन आएगा, उस नोटिफिकेशन को डालने के बाद आपका सिंपली फाइनली पेमेंट हो जाएगा। पेमेंट होने के बाद आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद उसे सेव कर लीजिएगा फॉर फर्दर रेफरेंस के लिए, तभी कभी भी आपको भविष्य में जरूरत पड़ सकती है, ठीक है। तो इस तरह से आप एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं यूपीएससी में प्राइवेट सेक्रेटरी के लिए। तो अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर देना। अगर कोई भी डाउट आ रहा हो आपको ओटीआर से रिलेटेड, फॉर्म भरने से रिलेटेड, तो कमेंट में ज़रूर पूछेगा, मैं आपके डाउट ज़रूर सॉल्व करूँगा, ज़रूर बताऊँगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि आने वाले समय में आपको ऐसी ही लेटेस्ट एग्जाम की जो भी रिलेटेड न्यूज़ होती है मैं आपको दे सकूँ और आपके पास सबसे पहले ये वीडियो पहुँच सके। तो धन्यवाद वीडियो को एंड तक देखने के लिए।